ग्लाशी का हीज मैं आज की हमाइड़ी और चिकन में हमारा मारा 애 strive करिए ये आूध हमें दूसरी पैड़ाने के सलगाग्थ यहां फूल साइज का चिकन लिया है इसे मैंने 4 ढूलो में डूकड़ा है और बड़ी बड़ए पीस्टे सबाना है अपलों इसे चुछी सबाइब इस में बहुत जट पड बना सकते खाने बहुत हैं कि कि वह साथ में ग्रीन रही हूं उसी तरीके से हम सब करेंगे अंदर बहार हर तरफ से और आपके पास अगर एर फ्राय नहीं है तो आप कढ़ाई पर बना सकते हैं कम आइल में स्लो आज पर बनाई यह या फिर आप कुकर में भी बना सकते हैं मैंने वीडियो डाली है आप देख सकते हैं वहां पर पी जाके तरह कट लगने के बा जिरा पाउड़ा दर आदा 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 चंमच नमक सात्कया नुचार नं चीकण मसाला है और सातने गरम चंछ को मैंने बनाट चंछ एट कर दिया है और सात्तुरी मैथी इन्हें हम के एक एक कुकिंग और यहां पर पर यहां नहीं पर दोड़ा सा बैड़ शान फूचिड मिला के पूरी जिकन में अच्छी तरीके से लगा लेना है अंदर वाहर और अच्छे से मैरिनेट करना है यहां पर मैंने निंभू कर जानना भूल गई थी तो हम एक और निंभू कर एड़ करेंगे अच्छी तरीके से सब हैं लगा लेना है जो इसके बीजे आप देक रहे हें निम्बू के हम देकाल के बहार कर देंगे तो इसे मैं पूरा निम्बू का रस हमें यूज कर ऑच्छी तरीके से फिर से कि मेरिनेट कर लेंगे बहुती सिंपल रेसिपी है खाने में बहुती जैस्टी है आप अधे गंटे के अंदर इसे प्रॉपर बना कि हा सकते हैं बहुती सिंपल है टेस्टी भी बहुत है तो यहां यहां पर प्रीहीट हो चुका है आप देखेंगे अब मैं इसमें अपने सिल्वर कोई को एड करूंगी इसमें अच्छे से लगा दूंगी कि इसका जो भी जूस वगरा है नीचे ना लगे और अच्छे से लगाने के बाद में इसमें हम तंदोरी चिकन को रख देंगे तो इ करेंगे मतलब एक साइड में 7 मिनट दूसरी साइड में 7 में फिर दो मिनट ऐस्ट्रा उसको पर देने के लिए इसी तरीके से आप देख सकते हैं मैंने रख दिया है अच्छे से यहाप एक साइड को खो चुका है कितना अच्छा कलर आया है इसे हम अब पलेट देंगे दूसरी साइड बे अच्छे से पकने के लिए तो यहापे 6-7 मिनट में आप देख सकते हैं और इसमें बिल्कुल इसी तरीके से मैं फिर से फ्राइ कर ले अब देख सकते हैं कितना अच्छा पक चुका है कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अब मैं दो मिनट के लिए और इसे फ्राइ कर ली हूं देखे कितना अच्छा कलर आया है बहुत ही टेस्टी जटपड़ बन भी जाता है और सिंपल है बनाना एर फ्रायर में तो आप लोग इसी तरीके से अगर आपके पास एर फ्राय है तो आप बनाई है नहीं तो आप इसको कड़ाई पे बना सकते हैं आप तोड़ा सा कोईल डालके इसे बनाई यहां हमारा चिकन तंदूरी बनके र लग चुका है थैंक यू फॉर वाचिंग मिलते हैं अगली वीडियो में बाई